हेलो फ्रेंड्स, तो अब हम लोग देख रहे हैं the search for genetic material, यानी मोलिकुलर बेसिस ऑफ इनहेरिटेंस का एक टॉपिक है the search for genetic material, genetic material का सर्च। तो सबसे पहले है कि ट्रांसफॉर्मिंग प्रिंसिपल, ट्रांसफॉर्मिंग प्रिंसिपल किसने दिया था? तो ट्रांसफॉर्मिंग प्रिंसिपल फ्रेडरिक ग्रिफिथ ने दिया था और उन्होंने सबसे पहले एक्सपेरिमेंट किया था स्ट्रेप्टोकोकस न्यूमोनी पर। सबसे पहले एक्सपेरिमेंट किए थे स्ट्रेप्टोकोकस न्यूमोनी पर। अगला है कि जो हेरिडिटी मटेरियल होता है, डीएनए का हेरिडिटी मटेरियल, इसको किसने कंक्लूड किया कि डीएनए जो है हेरिडिटी मटेरियल का काम करता है? तो इसको तीन साइंटिस्ट ने मिलके, जैसे ओस्टवाल्ड एवरी थे, मैं कोलिन मैक्लियोड थे और एमसी कार्टी। तीन साइंटिस्ट थे, Oswald Avery, Colin MacLeod and MC Carty. आगे कि अनइक्विवोकल प्रूफ, अनइक्विवोकल प्रूफ जो हमारे दिए थे Alfred Hershey and the Martha Chase ने दिए थे। दो साइंटिस्ट थे, Alfred Hershey and Martha Chase, 1952 में दिया था, 1952 में। जो हर्षी और चेज साहब थे वो दोनों आदमी एस्केरिचिया कोलाई पर काम किए थे। एस्केरिचिया कोलाई जो कि एक बैक्टीरिया है, इसी पर इन्होंने काम किए थे। Virus particle were separated from the bacteria. Virus particle को बैक्टीरिया कैसे सेपरेट करते हैं? तो इस सबसे पहले उसको स्पिनिंग करते हैं, उसके बाद उसको सेंट्रीफ्यूज कर देते हैं। और जो हर्षी और चेज ने जो एक्सपेरिमेंट में लिया था उसमें सल्फर 35 था और phosphorus 32। Sulphur 35 radioactive sulphur और रेडियो एक्टिव फास्फोरस 32 था। हर्षी और चेज के एक्सपेरिमेंट में तीन स्टेप उन सबसे पहले इन्फेक्ट कराया, इन्फेक्शन, उसके बाद ब्लेंडिंग, उसके बाद सेंट्रीफ्यूगेशन। सबसे पहले इन्फेक्शन, उसके बाद ब्लेंडिंग, उसके बाद सेंट्रीफ्यूगेशन, तीन स्टेप में हुआ था। जो हमारा क्यूबी बैक्टीरियोफाज है और tobacco mosaic virus, QB bacteriophage और टोबैको मोजिक वायरस, इसमें आरएनए जो होता है वह genetic material का काम करता है। क्यूबी बैक्टीरियोफाज और टोबैको मोजिक वायरस में आरएनए genetic material का काम करता है। genetic material होने के लिए क्राइटेरिया क्या है? genetic material होने के लिए क्राइटेरिया सबसे पहले उसमें रिप्लिकेशन होनी चाहिए। दूसरी बात की स्टेबल केमिकली और स्ट्रक्चर स्ट्रक्चरली, केमिकली और स्ट्रक्चरली उसको स्टेबल होना चाहिए। और तीसरी है कि प्रोवाइड स्कोप फॉर म्यूटेशन, मतलब थोड़ी म्यूटेशन होनी चाहिए। अगला है कि it should be express itself in the form of the Mendelian character, यानी मेंडेलियन कैरेक्टर को जो फॉलो करे वो हमारा genetic material हो सकता है। Stability is a property of genetic material, यानी कि genetic material की प्रॉपर्टी है स्टेबिलिटी। इसको किसने ये एक्सपेरिमेंट किया था? वो ग्रिफिथ साहब ने एक्सपेरिमेंट किया था इसका।
डीएनए और आरएनए के बीच में डिफरेंस, तो डीएनए में जो होता है वह दूसरे नंबर पर OH ग्रुप नहीं होता है, जबकि आरएनए में दूसरे नंबर पर OH ग्रुप होता है। और डीएनए में जो पाया जाता है वो थाइमिन होता है और आरएनए में जो पाया जाता है यूरासिल होता है। फर्स्ट genetic material जो हमारा है आरएनए, फर्स्ट genetic material हमारा आरएनए ही था। DNA replicates semi conservatively, DNA जो हमारा रिप्लिकेट करता है वो सेमी कंजर्वेटिवली होता है। Semi conservative model proved by Matthew Meselson और फ्रैंकलिन अस्थल ने ईयर 1958 में दिया था। सेमी कंजर्वेटिव मॉडल जो दिया था मैथ्यू मेसेल्सन एंड फ्रैंक फ्रैंकलिन अस्थल ने उन्नीस सौ अंठावन में दिया था सेमी कंजर्वेटिव मॉडल। नाइट्रोजन जो पंद्रह था वह रेडियो एक्टिव आइसोटोप नहीं था, वह हेवी आइसोटोप था, हेवी था, रेडियो एक्टिव नहीं था। Various sample are separated independent on the gradient, जो उसमें ग्रेडियंट लिए थे वो सीजियम क्लोराइड का था। अगला है कि Escherichia coli divide, Escherichia coli बीस मिनट में डिवाइड हो जाता है। टेलर ने परफॉर्म एक्सपेरिमेंट, टेलर ने विसिया फाबा, फाबा बीन्स पर काम किया था, जो कि रेडियो एक्टिव थाइमिडीन लिया था 1958 में, और उन्होंने डीएनए रिप्लिकेशन सेमी कंजर्वेटिवली बताया। इनर्जेटिकली रिप्लिकेशन जो होता है वेरी एक्सपेंसिव प्रोसेस होता है, इनर्जेटिकली एक्सपेंसिव प्रोसेस होता है। Discontinuous synthesis occurs in the template strand with polarity, जो डिसकंटिन्यूअस होता है फाइव टू थ्री डैश होता है। एंजाइम जो यूज होता है डीएनए रिप्लिकेशन में helicase, DNA polymerase, primase, DNA ligase और टोपो।